नेक्स्ट टॉपिक है कि ग्रूपिंग ओफ रिजिस्टर्स की है ग्रूपिंग ओफ रिजिस्टर्स एथे की है कि जो रिजिस्टर मतलब की है रिजिस्टेंसेज ठीक है जो मैनमेड या एक्सटरनल रिजिस्टेंसेज है जिन्नों इस तरह जो सिंबल यूज कर देया उन्हा सीरीज चे हुं धी है grouping और इक हुंदि है साधे कूल parallel चे series और parallel दो तरह दी grouping हुंदी है तुसी unit 1 चे जिमें capacitors दी grouping किती सी ऐसे तरह series तरह चे Resistors दी grouping है न सब तो पहला सानू series दे बारे चे पता होए कि मतलब की है series दी grouping दा ता इस तरह दी grouping चे की होएगा मालनों मेरे को एक तो जादा resistances है एक मेरे को ले resistance है एक कसी हो resistance consider किती ता हार एक resistance से देखो दो ends है ठीक है जिनिया मर्जी consider कर लिए जदो हार एक resistance दा एक end अगे दूजी resistance नाल connected है पर ए वाला end जो है इस resistance दा फिर तो दुबारा एदे नाल ही नहीं connected किते होर किसे होर resistance मालनों एथे resistance एक होर है एदे नाल connected है ता इस तरह दी grouping नो असी की कैदने है कि साढ़े कोल सीरीज दे विच ग्रूपिंग है पर अगर साढ़े कोल की होएगा मालनों कि एक resistance इस तरह है दूसरी resistance इस तरह है इस resistance दा एवाला end एदे नाल है और एसे resistance दा एही end ओही वाली अगली resistance दे नाल connected है ता पैरलर ठीक अगर एक end ही अगली resistance नाल connected है ता सीरीज छे है जे दोनों दे दोनों end अग्गे जाके ओही resistance अगली वाली नाल ओदे वी दोनों ends नाल connected है ता पैरलर है ठीक है अगर असी इस तरह लेके चल दे जिस तरह असी इत्थिवना ही डायग्राम दो resistances है दोना resistances दा इक इक end connected है दूसरा end आपस चे connected नहीं है जे मैं इस चीज नों इस shape चे भी लेके आजा ता ए वी parallel connection है इन्हों सी series नहीं बुलांगे ठीक है ता कई वरी जो diagram draw ही दा किती हुन दिया साड़े दिमाग चे fit है कि इस तरह दा कुछ भी है ता parallel है अगर सिद्धियां इस तरह लग जया है connections ता series है connected है दूसरा end जेड़ा है अगली resistance ए वाली नाली connected किते होर connected है ठीक है ता series है अगर एथे देखो दोना आपस चे connection है दूजा end उनको माँ के फिर दुबारा ता लग जया ता अगली resistance नाली है ता ultimately ए ही connection है मतलब ए दोनों डायाग्राम्स same है ठीक है मतलब हार एक resistance दे जेड़ियां दो resistances है उनना दे सारे ends आपस चे ही connected है ता series अगर ता सोरी parallel है अगर एक end connected है ता सी की कैदांगे की होएगा series होएगा हुन सड़े कुल की है resistances इन series दे विच चसी पहले ते diagram बनाने है series चे मालनो असी यह वाल यह diagram नहीं बनाने है यह सिरफ समझन ली है जो main असी diagram बनावाँगे ओदे चसी की किता suppose तिन resistances consider कर लिया थी एकदा नाम R1 है R2 है दूसरी से थर्ड है R3 ठीक है और एक battery connected है इना दे across battery दी voltage है V consider कर लो या फिर EV consider कर सागते है जिद्दा मर्जी कार के चल लो ठीक है उस तो बाद असी की कैदने है कि एदे चे current flow कर रहा है I ठीक from positive terminal to negative terminal series connections चे इक गलत आंचे रखनी है current जिड़ा है सारी यां resistances चे same flow करेगा लब I current है इस resistance चे भी उनना ही जाएगा और एदे चे series चे की problem हो सकती है मान लो एवाली resistance कम नहीं कार रही किसे कारण ये खराब हो गई ता current जिड़ा सरकिट चे flow होना बंद हो जाएगा क्योंकि current जिड़ा है पहला इस resistance चो पास करके फिर दूसरी को जाएगा फिर तीसरी को जाएगा ठीक है ता अगर पाथवे चे कोई एकवी खराब है ता current अगे flow नहीं करेगा एचीज हो गई सीरीज दे अंदर एक गल एकी त्यान रखनी है सीरीज चे current सब दे अंदर सेम जाएगा फिर potential difference जिड़ा है हमेशा दो points चे है ता कुछ potential difference एदे एक्रॉस होएगा क्योंकि दो ends एवाले हो गए जो एथे है सेम ही potential एथे जाएगा अगे क्योंकि एन्हे अगे flow करवाना है चार्ज नू ता जिनना potential इस end ते है या इस end ते है सेम ही inner resistances दे एवाले ends दे ता potential जिड़ा है कुछ parts चे इस तरह डिवाइड होएगा V1 एदे अक्रॉस हो गया सापोस V2 potential difference एदे अक्रॉस है V3 एदे अक्रॉस क्योंकि हार एक resistance दी value different हो सकदी है ता किते असी कैदने है जादा voltage यूज होई और लब मान लो resistance जादा वड़ी है जादा value है resistance दी ता battery दा उत्थे असी कैईए push उन्हों जादा लगाना पहेगा ना उत्थे जित्थे जादा resistance दा काम की है इक obstacle create करना current नो मान लो पहली resistance मेरे कोल वड़ी है as compared to second ता इत्थे battery जड़ी है उन्हों जादा जो है work done कैदो या push कैदो या potential apply करना पहेगा की current flow करे ता V1, V2, V3 different values हों गिया ठीक ता इधी definition series चे की कैनने है two or more resistors एक या एक तो जादा resistors उन्हों नों series चे connection कीता ता इधा मतलब की है same current pass करे through each of them but potential difference applied across combination की होए different होए ठीक है जी ताहुन असे यह दे चे की कवांगे की सड़े को first resistance दे across किनना potential difference है according to ohms law I R1 same है current current नों आए लिखा resistance R1 है second जो resistance है ओदे across किननी voltage applied है I R2 third है ओदे across है I R3 number one हो गया two है three है ठीक और battery किननी voltage दी है potential दी है V दी है ताह टोटल किस तरह लिखांगे V is equal to V1 plus V2 plus V3 और V नों भी असी किस तरह लिख सागदे है I into R लिख सागदे है अगर net resistance नों असी R देना denote कीता ताहुन RS भी लिख सागदे है क्योंकि series है यहां कला R लिख सागदे है अग R3 और सारे चो I जो की हो जाएगा common हो जाएगा और उन्हों सी की करदांगे cancel out करदांगे R1 plus R2 plus R3 ठीक है आए ना लाए cancel ताह R series की हो जाएगा R1 plus R2 plus R3 so on ताह series चे हमेशा resistances नों add करके total resistance जो है find out करांगे ठीक है जी उन्हें इस तो बात की है resistors in parallel जदो उसी parallel चे connections करने है पहला तासी connections लगा दिये एक तो जादा resistances है मानलो ठीक है first resistance parallel चे मतलब हर एक resistance they ends जड़े है आपस चे एक दूजे null connected है एक होर अगर लगा दिये ओ उत्थों ही connect होके अगे जाएगा इस तरह ठीक है ता इन्हों असी R1 consider किता R2 है R3 है और फिर असी बैटरी लगा दिती उधी voltage यह potential difference है V suppose current from positive terminal to negative terminal होएगा और देखो जड़ा current है थे flow किता ओ होन एक resistance जो लंग के दूजे चे नहीं जाएगा क्योंकि इत्थो बड़े अरामनल असी देख सक दिया कि current जिड़ा है कुछ इस wire चे चला जाएगा कुछ इस चे जाएगा कुछ इस चे तक कि इक resistance दे खराब होन दे नाल current दे flow चे कोई problem आएगा नहीं मान लो एवाली resistance खराब है पर current इस direction नो follow कर सकदा है या नीचे दी जा सकदा है तक current will flow through the circuit even if one resistance is not working properly अगर इक resistance काम नहीं भी कर रही ता मी current flow करेगा ठीक है जी ता ए हो गया जो series सी ओदे चे अगर इक भी खराब है तक current अगे नहीं जाएगा क्योंकि ओदे विच्चो फ्लो करके same current अगे जाना सी ठीक है एथे की है एथो ही current तिन directions चे हो गया suppose इन्हों मैं I1 बोल देता एथे I2 current हो गया एथे हो गया I3 current पर हुन देखो पैरलर चे की है current दिया values different हो गया पर potential सेम रहेगा क्योंकि potential हमेशा दो points दे विच है दो ends दे विच एही दो ends एथे जाके आए एथे दो ends सारिया resistances दे नाली connected है देखो potential difference मतलब दो ends एही दो ends मतलब एवाले ends एथे वी same potential difference और एथे दो ends हारी का resistance नाल connected है एही दो end R1 नाल भी है एही दो ends R2 नाल भी है यही दो ends R3 नाल भी है और यही ends मतलब यह वाले ends the potential V ही रहेगा across all the resistances ठीक एगाल हो गई यही definition चेह सी लिखांगे two or more resistors are set to be connected in parallel if potential difference across each of them is equal ठीक है to the applied potential difference but current is different across all the resistors ठीक हो जाएगा उने दे चरसी कितना starting करांगे जेडी चीज डिफरेंट है उदा सामलिख लो I1 प्लस I2 प्लस I3 जेदा series चे की different होना सीगा potential ता उना दा सामलिखके ohms law apply किता एथे वी असी इस तरह लिख दिता हुन ohms law दे accordingly असी की कहने है साथे कुल potential difference ता same ही है सब दे cross suppose first दे cross V is equals to current किना है I1 और resistance किनी है R1 एथो I1 दी value calculate कर सकदे क्योंकि इत्थे put करना है ता I1 ही find करांगे I1 की हो जाएगा V upon R1 इसे तरह I2 find करांगे V is equals to I2 R2 और I2 की हो जाएगा V upon R2 इसे तरह I3 calculate हो जाएगा V upon R3 और total I अगर calculate करना है ता ओवी की लिख दांगे V upon R total resistance नो Rp क्योंकि पैरलर जे find करनी है यह हो गया सारी चीजानों सी substitute कर दांगे ता की आजाएगा I दी जगाते V upon Rp I1 दी जगाते V upon R1 प्लस V upon R2 प्लस V upon R3 3 सारे चो V common हो जाएगा ठीक है और V जो है की हो जाएगा cancel out हो जाएगा ता अथे की बच गया 1 by Rp parallel connections दे विच जो है reciprocal लेके चलना है अगर parallel चे साड़े को resistance is connected है ठीक हुन जो series चे अगर connected है जादा तर numericals दे विच हुनदा है numericals चे ता डेको resistors के जो है या ता series चे होंगे या parallel या कुछ series चे है कुछ parallel तथ उसी formulas लगाने है ते find करना है total ओ भी ऐसी numericals करांगे ठीक है पहला सी सिरफ formulas याद कर रहे हैं एक गल और ए है resistors दी गल जदो capacitors कित थे सी पिछले chapter चे जदो capacitors series चे सी ओ एदे नालो उल्टा सी एचीज ते आँचे रखनी है capacitors जदो series चे सी उदो reciprocal लेके चले सी capacitors जदो parallel चे सी उदो simple ऐस तरह साम किता सी ता इना नों आपस चे तुसी confused नहीं हो ना इक नों याद कर लो याता resistors याद कर लो capacitors दे cases चे उल्टा series चे resistance से simple add, series चे capacitors reciprocal चे add सी parallel चे resistors reciprocal चे added है और parallel चे capacitors series चे added है ए चीजास ही याद रखांगे